दोस्तों नमस्कार, मैं हूँ रूपा पंडित और आप देख रहे हैं खास मुलाकात। खास मुलाकात इस कार्यक्रम में आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में इस एक ऐसी शख्सियत उपस्थित हुई हैं जो वैसे तो किसी परिचय की मोहताज नहीं है, लेकिन फिर भी हम आपको उनका परिचय बताते हैं। आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में उपस्थित हुई है ब्यूटी विथ ब्रेन की मालकिन, अभिनेत्री, मॉडल, एंकर और समाज सेविका, प्रबल आत्मविश्वास से हासिल किया जिन्होंने मुकाम और वो बखूबी निभा रही है अपनी विभिन्न भूमिकाएँ। ऐसी है एडवोकेट Kavita Moharkar. मैम, आपका हमारे स्टूडियो में आने के लिए पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you thank you so much.
जैसा कि मैंने आपको बताया कि वो आज हमारे समाज में बहुत सारी भूमिकाएँ निभा रही है। अगर हम उनके अवार्ड की बात करें तो शायद मुझे ये समय जो है वो भी कम पड़े, लेकिन मैं आपको बता दूँ कि उन्हें अप्सरा इंडिया का अवार्ड मिला है। इसके अलावा महाराष्ट्र अप्रतिम अप्रतिम जो बोलते हैं महाधिवक्ता पुरस्कार से सम्मानित है। राष्ट्रीय महिला उत्कृष्ट पुरस्कार 2020 से नवाजी गई है। साथ ही साथ उनको देख के आप जज कर सकते हैं कि सौंदर्य रत्न पुरस्कार से वो सम्मानित है। अहिल्याबाई होलकर पुरस्कार, इंडिया स्टार इंडिपेंडेंट अवार्ड से सम्मानित है। साथ ही मिसेस साउथ पैसिफिक अवार्ड से, जो कि बहुत ही बड़े लेवल पर आयोजित किया जाता है, इस अवार्ड से भी सम, वो सम्मानित है। तो सबसे पहले तो मैम ये बताइए कि स्टार्टिंग जर्नी जो है आपका कैसा रहा? आप चूँकि आज गढ़चिरौली जैसे नक्सलाइट एरिया में काम कर रही हैं और वहाँ रह के आप इतना अच्छा मतलब काम कर रही तो कैसा मैनेज करती हैं आप सब?
सबसे पहले तो thank you BCN being here with you. बहुत अच्छा सवाल आपने मुझे किया है। आ, एक औरत, एक महिला के नाते ये बहुत मुश्किल होता है कि हम ऐसे कोई प्रतियोगिता का हिस्सा बने और खुद को प्रूव करें। एक्चुअली मेरी जो जर्नी है आ, वो एक 2011 से शुरू हुई है, जब मैंने मिसेस गढ़चिरौली का खिताब हासिल किया था। उससे एक एनकरेजमेंट मिला और फिर वो ब्रेक हो गया। 2018 तक मैंने कुछ नहीं किया, बस मैं वकीली करते रही और घर संभालती रही। लेकिन एक अंदर का जुनून होता है जो इंसान को शांत नहीं बैठने देता, कुछ करने की एक उर्मी होती है, खुद को प्रूव करने की, खुद में कितना पोटेंशियल है उसको चेक करने की। फिर 2018 में मुझे मिसेस इंडिया का ऐड देखा मैंने एफबी पे, फेसबुक पे, और सोचा कि क्या ये अपने लिए मुनासिब रहेगा।
क्योंकि हम लोग देखते हैं किसी का क्राउन, किसी का सैश, तो एक बहुत प्राउड फील होता है कि चलो वो कितनी सुंदर है। फिर सोचा कि क्या हम इसमें हिस्सा ले सकते हैं, तो पहले तो मुझे लगा नहीं, we are not being a part of this और नहीं होगा हमसे। लेकिन बाद में फिर सोचा कि उसमें राउंड्स कितने हैं, राउंड्स देखने के बाद पता चला कि हाँ इसमें कुछ ना कुछ अपनी जगह बन सकती है, और ऐसे ही सिलसिला शुरू रहा और फिर आज इस मुकाम पे मैं हूँ, आपके सामने बैठी हूँ, आपके स्टूडियो में।
मुकाम पर है। क्या बात है मैम। दर्शकों, तो आपने खुद उनकी ही जुबानी सुना उनकी सफलता की कहानी। तो जैसा कि मैं आपको बता दूं कि खुद को साबित कर दिखाने के लिए खुद पर भरोसा रखना बहुत जरूरी है। अगर आप में आत्मविश्वास है, जुनून है, तो आप सरहद के पार जाकर भी अपने देश का परचम लहरा सकती हैं। क्यों मैम?
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही।
अगर आत्मविश्वास प्रबल होगा तो जीत आपको बस आपके कदम चूमेगी। जीवन में कुछ कर गुजर जाने के लिए लक्ष्य का निर्धारित होना बहुत जरूरी होता है। अ, मैडम के बारे में मैं इतना कहना चाहूंगी कि किसी से अपेक्षा न रखते हुए खुद की जिद, लगन, समर्पण और कड़े संघर्ष से इन्होंने आज अपना मुकाम खुद हासिल किया है। आपको बता दूं कि Kavita Moharkar न सिर्फ एक, अ, एडव-, फेमस एडवोकेट है, बल्कि वे एक एक्ट्रेस भी है, मॉडल भी है, एंकर भी है और सोशल वर्कर भी है। आपको बता दूं कि वे मिसेस इंडिया की फर्स्ट रनर अप भी रह चुकी है। और सबसे बड़ी बात जो मैं अपने दर्शकों को आज बताना चाहूंगी कि अभी हाल ही में उन्होंने एक बहुत बड़ा अवार्ड जो है वो अपने नाम किया है, अपने देश का नाम गौरव रखा है। तो आइए जानते हैं इस अवार्ड के बारे में उन्हीं की जुबानी। मैम, किस तरह का ये अवार्ड था और इस अवार्ड में क्या-क्या तकलीफें आपने फेस की?
मिसेस यूनिवर्स का ये पैजेंट था, सौंदर्य स्पर्धा थी, जिसे विश्व सुंदरी के रूप में जाना जाता है। एक बहुत बड़े तादाद में और बहुत बड़े मायने में बहुत रेप्यूटेड ये पैजेंट होता है, इस स्पर्धा होती है। इस स्पर्धा में हंड्रेड कंट्रीज के हंड्रेड एंड टेन पार्टिसिपेंट्स थे, बहुत दूर दूर से आए हुए थे और सब लोग अपने अपनी जगह पे खुद को साबित करने के लिए आए थे और सभी ग्रेट थे। कुछ तो मॉडल्स थे और कुछ बहुत कुछ हासिल कर चुके थे पहले। उस कंपैरिजन में देखा जाए तो गढ़चिरौली को बहुत नक्सलाइट, ट्राइबल, गरीब इस हिसाब से जाना जाता है। लेकिन मुझे ऐसे लगता है कि हम कहाँ से है, it is not a matter. हम लोगों में बहुत पोटेंशियल होता है, लेकिन वो मौका नहीं आता है कि उसको हम लोग प्रेजेंट कर सके किसी के सामने। मैंने सोचा कि नहीं, ये बहुत अच्छा चैनल है हमारे लिए खुद को प्रूव करने का। हम गए वहाँ पे मिसेस यूनिवर्स कॉन्टेस्ट में, बाकी लोगों के साथ साथ हम लोग चलते गए। कभी भी मुझे इन्फीरियरिटी महसूस नहीं हुआ, ना मुझे लगा कि मैं गढ़चिरौली से हूँ, आदिवासी डिस्ट्रिक्ट से हूँ। मुझे लगा कि नहीं, we are being the part of this Mrs Universe, तो हम लोगों को लगन के साथ काम करना है। वहाँ बहुत सारे राउंड्स हुए। वहाँ सबसे अहम और सबके लिए क्वेश्चन मार्क जो होता है वो स्विम सूट राउंड था।
बहुत बार ऐसे कहा जाता है कि बाप रे स्विम सूट राउंड हमको नहीं पहनना है, हमारी बॉडी का प्रदर्शन नहीं करना है, लेकिन मैं आपको बताती हूँ कि स्विम सूट राउंड जो है वो राउंड जब हुआ तब कॉन्फिडेंस मेरा दुगना हो गया।
हम्म। वाह, क्या बात है।
माने खुद की पर्सनालिटी को खुद कितने अच्छे से बखूबी से संभाल सकते हैं या कैरी कर सकते हैं, यही तो कॉन्फिडेंस होता है।
हम्म।
कॉन्फिडेंस क्या होता है?
एग्जैक्टली मैम।
तो वो मैंने खुद को कैरी करते समय मैंने खुद देखा कि नहीं, ये राउंड सब कंपटीशन में या सौंदर्य स्पर्धा में होना बहुत ज़रूरी है। आ, उसके बावजूद वहाँ पे एक प्रेजेंटेशन राउंड हुआ जो मेरे लिए माइलस्टोन था।
हम्म।
वैसे वकील हूँ मैं, मुझे वक्तव्य करना आता है, प्रेजेंट करना आता है, तो मेरे लिए तो वो एक काफ़ी अच्छा मौका था खुद को अच्छे से प्रेजेंट करूँ या खुद को प्रूव करूँ या खुद की प्रगल्भता को मैं दिखाऊं या निखारूं।
बिल्कुल।
तो डोमेस्टिक वायलेंस एक टॉपिक था, हम लोगों का चर्चा का विषय था वो फोरम के सामने।
हम्म।
और आपको बता दूं, डोमेस्टिक वायलेंस को जब मैंने प्रेजेंट किया तो पूरा फोरम शांत, पिन ड्रॉप साइलेंस हो गया था वहाँ पे। जजेस से मुझे स्टैंडिंग ओवेशन मिला था और जितने भी कॉन्टेस्टेंट थे वो मुझे आ आके जो कॉम्प्लीमेंट दे रहे थे या कांग्रेस कर रहे थे, तो मुझे लगा कि सही में मैंने उस दिन प्राउड फील किया कि इंडिया को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं सही मायने में, आ, मैं उसका हिस्सा हूँ।
वाह,
ये सोचते हुए मुझे बहुत आनंद हुआ और लगा कि नहीं, अभी और जिम्मेदारियाँ हम लोगों की बढ़ गई है ये राउंड के साथ साथ। उसके बाद में बहुत सारे राउंड्स हुए जिसमें हम लोगों ने हमारे प्रतिभा का दर्शन दिखाया।
क्या बात है मैम। मैम ये तो था आपके टैलेंट की बात, लेकिन मैंने आपके सोशल वर्कर के काम के बारे में भी बहुत तारीफ सुनी है आपकी। दर्शकों मैं आपको बता दूं कि कविता मैम को कॉलेज के समय से ही समाज सेवा का जुनून जो था वो उन पे सवार था। वे किसी न किसी माध्यम से लोगों की हर संभव मदद करती आई है। उनकी शिक्षा MSc botanical, MA public administration, BEd BA gold medalist से है। एलएलबी डिस्ट्रिक्शन के साथ उत्तीर्ण होने के साथ ही उन्होंने नेचुरोपैथी डिग्री भी बहुत ही कड़ी मेहनत और लगन के साथ पास की थी। प्रबल आत्मविश्वास के चलते अधिवक्ता कविता का लक्ष्य सफल रही रहा है। वे रूढ़ी प्रथाओं पर विश्वास न रखते हुए प्रकृति पर विश्वास रखती है। ये कैसे मैम, बताइए हमारे दर्शकों को।
अगर हम लोगों को झाड़ उगाना है तो उसकी बीज लगाना होता है।
जी।
संस्कारों का बीजारोपण करना बहुत जरूरी होता है और ये हर घर से होता है, बाय बर्थ होता है। हमारे घर में मेरे जो पापा है तो उनका पहले से नेचर बना रहा है कि जो भी मदद हम लोग कर सकते हैं सोसाइटी को वो करना चाहिए, and he is my god father. तो पापा से मैंने बहुत कुछ सीखा है और लड़कियाँ जो होती है, बेटियाँ वैसे भी पापा को बहुत चाहती है और बहुत सारा जीन फ्लो जो होता है वो पापा की तरफ से भी होता है, तो शायद वो गट्स आए होंगे।
हाँ, पापा से बहुत फॉलो करती है उनकी बातों को।
और मेरी नानी थी, मेरे मम्मी के मम्मी, वो भी सोशल वर्कर थे, तो मैं छोटी थी तो उनके साथ यहाँ वहाँ जाती थी, तो शायद वो भी इम्पैक्ट मेरे बचपन के दिल में और दिमाग में हुआ होगा। तभी से मैं स्कूल में थी तब भी मैं ट्यूशन्स लेती थी जो गरीब बच्चे हैं।
हम्म,
फिर मैं, मैंने टेंथ पास किया, मैं एट्थ स्टैंडर्ड की ट्यूशन लेती थी। मैं बीएससी में थी तो मैं ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की ट्यूशन्स लेती थी। और इस प्रकार से मुझे ऐसे लगता था कि हमारे लिए तो सभी जीते हैं यार, जिसके लिए ज़रूरत है उसके लिए जियो तो देखो जीने में क्या मज़ा आ जाएगी।
हम्म,
तो ये जो है ये सिलसिला पहले से ही शुरू था। अ, अभी भी मैं अ, सोशल वर्क करती हूँ आधार विश्व फाउंडेशन के माध्यम से। अ, उसके बाद में अ, यहाँ पे अ, nagpur में भी एक फाउंडेशन अ, है जिनसे मैं जुड़ी हुई हूँ।
हम्म।
उसके बाद मुंबई में एक फाउंडेशन है जहाँ मैं एसोसिएटेड हूँ। इतना ही नहीं, मैं जहाँ अभी भी मुझे मेरे घर पे अगर कोई गरीब आता है, कोई भिखारी आता है, कोई बहुत पुअर मैन आता है जो मुझे केस देने की चाहत रखता है लेकिन फीस नहीं दे पाता है, तो मैं उसकी फीस तो नहीं लेती हूँ लेकिन उसको चाय पानी और जाने आने का टिकट तक देती हूँ।
वाह, क्या बात है मैम।
मुझे लगता है ये करने में जो मज़ा है वो बाकी कुछ पूंजी जमा जमाने में नहीं है। तो मैं चाहती हूँ जितना हो सके उतना करना चाहिए और हमारे देश को प्रगत बनाने के लिए कुछ ना कुछ इस प्रकार से हेल्प करना चाहिए।
करना चाहिए। जी मैम, जैसे कि कहा जाता है कि एक टीचर या फिर एक बहुत जो कड़ी मेहनत करके व्यक्ति सामने बढ़ता है तो पहले वो स्वयं जलता है, उसके बाद स्वयं जलकर दूसरों को अपना ज्ञान के रूप में प्रकाशित करता है। तो क्या कभी आपकी लाइफ में ऐसा कुछ स्ट्रगलिंग वाला कुछ मोड़ आया जब आपको लगा कि नहीं ये फील्ड छोड़ देनी चाहिए, ये सारा जो हो रहा है वो कॉकटेल हो रहा है, एक सोशल वर्कर अलग फील्ड हो रही है, टैलेंट हंट अलग फील्ड हो रही है, एडवोकेट की जो फील्ड है वो तो अपने आप में बहुत टफ है, और सबसे बड़ी जिम्मेदारी जो है वो आपके घर की है। फैमिली को मैनेज करते हुए आप इतने सारे रोल कर रही है, तो क्या कभी आपको लगा कि नहीं यार ये सब छोड़ देना चाहिए?
हाँ, बिल्कुल लगा।
कभी ऐसी सिचुएशन आई आपके सामने?
हाँ, बिल, बिल्कुल लगा, बिल्कुल लगा। ऐसे लगा कि नहीं बहुत ज्यादा हेक्टिक हो रहा है, छोड़ दो यार, कुछ एक छोड़ दो और शांति से लाइफ बिताओ और शांति से रहो जैसे बाकी वीमेन्स रहती है या बाकी महिलाएं रहती है कि अपना घर, अपने बच्चे, अपना हस्बैंड।
हम्म, हम्म। बिल्कुल।
फिर वो अंदर का जो कीड़ा होता है वो इंसान को ऐसे नहीं अ, रुकने देता है। और फिर मुझे पहले से भी आदत है ये करो वो करो वो करो, खुद को बिजी रखो।
ओके।
तो उसमें अ, मुझे बहुत मजा आती थी और मुझे लगता है इंसान को अ, एक ही लाइफ मिली है, इसमें बहुत सारे रोल अदा करना है।
बिल्कुल मैम।
कभी वो बीवी का है, कभी अ, माता का है, कभी एक वकील का है, कभी एक ब्यूटी क्वीन का है और अहम है सोशल वर्कर का।
तो मुझे ऐसे लगा कि नहीं, हम सब कुछ कर सकते हैं अगर हमारा इक्वेशन हम बैलेंस करते हैं तो।
बिल्कुल।
तो इक्वेशन को बैलेंस करना बहुत ज़रूरी है।
मैम इक्वेशन को बैलेंस करने के साथ साथ बहुत कुछ सेक्रीफाइस भी करनी पड़ती है।
टाइम सैक्रिफाइसेस के सिवा हम कुछ भी अचीव नहीं कर सकते। अगर कुछ अचीव करना है, अगर हमको सुबह जल्दी उठना है तो रात में जल्दी सोना पड़ेगा, तो हमारा टीवी स्क्रीन बंद करना पड़ेगा, मोबाइल का टाइम कम करना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल, कहीं ना कहीं तो
सैक्रिफाइसेस के सिवा कुछ नहीं होता है। यहाँ बहुत बार होता है हस्बैंड चिढ़ जाता है, बच्चे भी चिढ़ जाते हैं, कभी-कभी क्लाइंट भी बोलता है मैम आज आपने मेरा काम बराबर नहीं किया। ऐसा होता है, नहीं होता है ऐसे नहीं है, लेकिन इन सबको परे रहना या फिर इन सबको मात करके अपने गोल तक जाना, ये भी तो एक अलग बात होती है।
बिल्कुल बिल्कुल मैम।
तो ये करना मैंने सीख लिया और ये मैं अभी अच्छे से कर लेती हूँ।
और अभी आगे भी चल के आप बहुत बखूबी से ये सारे रोल निभा रही है, वो अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। दर्शकों, आपको बता दूं कि अधिवक्ता कविता मिसेस इंडिया की फर्स्ट रनर अप का खिताब भी अपने नाम कर चुकी है। इसी के साथ ही फैशन लाइफस्टाइल मैगजीन 2019 दिल्ली की ब्रांड एम्बेसडर भी रह चुकी है। अनेक कार्यक्रमों में वो एज अ गेस्ट, सेलिब्रिटी, प्रमुख अतिथि, प्रेरक वक्ता, सामाजिक कार्यकर्ता, अभिनेत्री, मॉडल और एंकर के रूप में ये काफी फेमस है। आज मुझे नहीं लगता कि शायद किसी भी फील्ड का ऐसा कोई व्यक्ति होगा जो कविता मैम को नहीं जानता होगा। आ, मैं आपको बता दूं कि इनके सोशल वर्कर से अलावा बहुत सारे जो काम हैं वो थोड़े से टफ लगते हैं हमें, लेकिन चूंकि अब मुझे मैडम की बात सुन के ऐसा लगता है कि जब वो एक अकेली वन वन वुमेन लेडी सब कुछ कर सकती है तो हम क्यों नहीं। मैम, मैं आपसे चाहूंगी कि आज की जो युवा पीढ़ी है, यंग जनरेशन है, जो इस फील्ड में जाना चाहती है बट उनको कोई सपोर्ट नहीं होता है और सपोर्ट के साथ साथ उनको एक्चुअली आइडिया नहीं होता है कि यहाँ पर कैसे पहुंचे, तो उनके लिए एक क्वेश्चन रहेगा मेरा, तो आप बताइए कि आप यहाँ तक कैसे पहुंची हैं?
सबसे पहले तो आपको समझ में आना चाहिए कि ये ब्यूटी क्वीन क्या होता है।
Exactly exactly.
अब बहुत बार क्या होता है, बहुत सारी गलत फहमियाँ होती है जो इंसान को यहाँ तक नहीं पहुँचाती है। हमारे घर से बोलो, हमारे फैमिली से, हमारे समाज से, बहुत सारे सारे लोगों को लगता है कि नहीं नहीं ये अंग प्रदर्शन करने का कोई एक माध्यम है। तो सबसे पहले आप इसको समझ लो कि ये ऐसा कुछ नहीं है, ये आपके प्रतिभा को दर्शाता है, ये आपके बुद्धिमत्ता का प्रदर्शन करता है, ये आपके व्यक्तित्व को निखारता है।
बिल्कुल,
इसको बोलते हैं beauty queen. Actually beauty queen बनने के लिए आपको बुद्धि का बहुत अच्छा जोड़ होना चाहिए।
मतलब ब्यूटी के साथ साथ ब्रेन भी बहुत जरूरी होना चाहिए।
ब्यूटी और ब्रेन दोनों। और बहुत बार क्या होता है, ब्यूटी माने क्या है, ऊपरी तौर पे देखी जाने वाले ब्यूटी को अगर आप ब्यूटी कहते हो तो मेरे
माने मेरे कहने के हिसाब से ये तो सही नहीं होगा।
जी बिल्कुल।
आ, हम अंदरूनी सुंदरता जो होती है, अंदर की सुंदरता और फिर बाहरी सुंदरता, ये दोनों का मिलाप होता है ब्यूटी क्वीन।
हम्म हम्म
तो अंदर की सुंदरता माने हमारा प्योर सोल, हमारी अंदर की सुंदरता को हमने डेवलप करना चाहिए। हमारा रहना, हमारी विचारों की शक्ति, हमारा कहना, हमारा बोलना, हमारा आ, म, क्या बोलेंगे उसको कि आ, हमारे स्टैंड लेने की जो भी एक आदत होती है बहुत बार कि कहीं कोई सिचुएशन आती है, डिफिकल्ट आती है, घर पे आती है, बाहर आती है, रास्ते पे आती है, तो ब्यूटी क्वीन ऐसे नहीं होगी कि वहां एक्सीडेंट हो गया, देख लिया और चले गए, नहीं।
एग्जैक्टली मैम।
तो हमारा सोशल दायित्व भी जो होता है, ये सबको हम लोग साथ साथ लेके चलते हैं, तो मुझे लगता है कि ये हम कर सकते हैं। दूसरा सवाल जो मैम ने पूछा, उसका जवाब ये है कि एक साधारण औरत, एक साधारण लड़की भी ब्यूटी क्वीन हो सकती है, अगर उसमें कड़ी मेहनत करने की अगर वो चाहत रखती है और इनको सामने आने के लिए छोटी-छोटी चीज़ों की जो ज़रूरत है उसको अगर वो पूरा करती है, जैसे एक जनरल नॉलेज को पढ़ना, स्ट्रेट चलना, एक नई लाइफस्टाइल को सीखना, फैशन का इम्प्लीमेंटेशन करना, ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें अगर वो करती है और खुद को सही ढंग से सही सांचा में डाल के अगर वो खुद को बाहर निकालने की कोशिश रखती है, तो मुझे लगता है कोई भी कठिन नहीं है। माने गढ़चिरौली की लड़की अगर साउथ कोरिया जाके वहां से कुछ अचीव करती है, माने हमारे देश का एक अतिशय जिसको बोलेंगे बहुत ही गहरा हिस्सा है, जहाँ पे अभी तक ब्लाउज क्या पहनते हैं, कैसे पहनते हैं, वो भी नहीं पता लोगों को।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
इस जगह पे अगर हम रहते हैं और वहां से अगर हम वहां जाके एक भारत का झंडा लहराते हैं, तो आप एक अच्छी जगह रहते हो, अच्छी शिक्षा आप लोगों को मिल रहा है, अच्छे संस्कार मिल रहे हैं, उसका यूटिलाइज करो, उसको यूटिलाइज करो सही मायने में। और बहुत बार क्या होता है, हम लोग हमारे टाइम को वैल्यू नहीं करते हैं, टाइम को यूटिलाइज नहीं करते हैं, हम पैसे की वैल्यू करने लग गए हैं।
एग्जैक्टली मैम। हम्म
टाइम की वैल्यू करो, जो मिलता है उसको पढ़ो, जो दिखता है उसको पढ़ो, उसको एहसास करो, उसका अनुभव लो और कुछ अच्छी करने की चाहत रखो, तो आप कुछ भी कर सकते हैं, ऐसे मुझे लगता है।
बिल्कुल मैम, बहुत ही अच्छी बात कही मैम ने। कहते हैं ना कि एक व्यक्ति के ऊपर जब वो चीज़ बीतती है और जब स्ट्रगल करके वो इस मुकाम को हासिल करता है, तो उससे ज़्यादा एक्सपीरियंस मुझे नहीं लगता कि किसी और को होगा। और ख़ास करके मैं आज की युवा पीढ़ी को भी कहना चाहूँगी कि जैसे कि मैम ने एक शब्द कहा कि रैंप वॉक करना सिर्फ आपका अंग प्रदर्शन करना नहीं, बल्कि आप में ब्यूटी विथ ब्रेन का होना बहुत ज़रूरी है। जनरल नॉलेज पढ़िए, आप अभी करंट टॉपिक्स क्या चालू है उस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। ज़रूरी नहीं है कि एक बहुत अच्छा फेस जो है वो रैंप वॉक के लिए ज़रूरी होता है। रैंप वॉक के साथ ही साथ आपके पास नॉलेज का भी भरपूर सपोर्ट होना चाहिए। और साथ ही साथ जो मैम ने एक चीज़ और मैं आपसे कॉपी करना चाहूँगी कि सोशल वर्कर एक समाज सेवा करते रहिए लोगों की, खुद के लिए तो हर कोई जीता है, लेकिन आप दूसरों के लिए भी जिए। जब मैम ये सब कर सकती है तो हम क्यों नहीं कर सकते? आज की युवा पीढ़ी जो है वो तो बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली मतलब हाईफाई है, उनको हर चीज़ का नॉलेज है, डिजिटल युग में वो जी रही है, टेक्नोलॉजी का नॉलेज है, तो वो क्यों नहीं कर सकती? और मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगी कि चूंकि रैंप वॉक की बात निकली तो दर्शकों मैं आपको बता दूं कि एक सड़क दुर्घटना में कविता मैम के पैर का जो एक पोर्शन था वो डैमेज हुआ था। इसके बावजूद भी वे उतने ही उत्साह और जोश के साथ रैंप पर हील की सैंडल पहनकर कैटवॉक करती नजर आई थी, जिसमें उन्होंने महारत भी हासिल की है। मैम मैं क्या सही बोल रही हूँ?
बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही कह रहे हैं।
तो कैसे सिचुएशन आई थी और कैसे फेस किया था आपने उस सिचुएशन को?
लाइफ में बहुत सारी कठिनाइयाँ आती हैं, सिचुएशंस आती है ऐसी कि तब इंसान रुक जाता है क्षण भर के लिए, लगता है अभी एंड हो गया है। लेकिन मुझे लगता है कि वो एंड हो गया ऐसे जब लगता है ना, उसी क्षण हम लोगों को एक अलग आवाज़ आती है कि नहीं, उठो, काम को लोगो, आपके लिए कोई वेट कर रहा है। तो उस समय की जो आवाज़ होती है वो एक तड़प होती है, वो एक लगन होती है, वो एक जुनून होता है और एक हौसला भी होता है खुद को कुछ साबित करने के लिए। जब मेरा एक्सीडेंट हुआ था, मेरे लेफ्ट नी का 80% लिगामेंट टूट गया था।
ओह।
डॉक्टरों ने बताया था इसको ऑपरेट करेंगे तो पैर खराब हो जाएगा। हमने फिजियोथेरेपी की, उसके बाद में डॉक्टर सजेस्टेड मी कि आपको स्पोर्ट्स शू पहन के ही चलना है, आपको नीचे बैठना नहीं है, आपको अगर वॉशरूम भी यूज़ करना है तो आपको कमोड के साथ ही यूज़ करना है। ये सब कठिनाइयों के बाद जब मुझे लगा 2018 में कि मुझे मिसेस इंडिया जाना है, तो रैम्प के सिवा कुछ अल्टरनेटिव नहीं था मेरे पास।
एग्जैक्टली।
जो लड़की एक स्पोर्ट्स शू पहन के दिन भर रहती है तो वो रैम्प पे चलेगी कैसे? That's, that was the great question mark before me. क्या करना है मुझे समझ में नहीं आ रहा था। फिर मेरे कुछ फ्रेंड सर्कल के लोग हैं, जैसे मेरी ब्यूटिशियन है एक तृप्ति, डॉक्टर अमित सेठिया और मेरे राजेश पेशकर सर है, बहुत सारे लोग हैं।
हम्म।
तब मैंने जिम ज्वाइन किया था तो मेरा जो जिम ट्रेनर है अंकुश, इन सब लोगों ने मुझे बताया था कि मैम आप थोड़ा-थोड़ा ट्राई कीजिए, क्योंकि रैम्प के सिवा तो ये इवेंट पूरा होना ही नहीं है। फिर मैंने क्या किया कि घर में जैसे खाना भी बना रहे तो मैं ये हील्स पहन के बनाती थी।
पॉसिबल ही नहीं है। ओके।
मुझे ऑफिस में अगर मेरे क्लाइंट्स भी आते थे तो मैं हील्स पहन के ही जाती थी। बहुत बार ऐसे हुआ कि हील से मैं गिर भी गई, मुझे और डबल चोट भी आई, लेकिन मैंने कोशिश नहीं छोड़ी। फिर डॉक्टरों ने मुझे सजेस्ट किया कि नी कैप पहन के आप ये कर सकते हो।
क्या बात है।
फिर मैंने नी कैप पहन के ये किया, फिर 5 मिनट, फिर 10 मिनट, फिर आधा घंटा, फिर ऐसे करते करते अभी मैं 4.5 टू 5 इंच हील लेके रैम्प पे बड़े अच्छे से वॉक कर सकती हूँ कॉन्फिडेंस के साथ।
बहुत बहुत अच्छी बात है मैम, बहुत अच्छी बताया। तो मैं तो वही कहना चाहूँगी कि अगर हौसला है, जुनून आपका मजबूत है तो आप कुछ भी कर सकते हैं। स्टेप बाय स्टेप उन्होंने अपने आप को जो प्रूफ करके दिखाया, शायद मुझे लगता है कि मैम सिक्स मंथ तक आप बेड रेस्ट पर भी थी, आपको पैरों की किसी भी प्रकार की कोई मूवमेंट करने के लिए नहीं कहा गया था, लेकिन फिर भी 2018 में चूंकि उन्होंने अपने आप को खुद अपने पैरों पर पूरी तरीके से खड़ा किया और इस रैंप वॉक पर चल के उन्होंने भारत का परचम लहराया, ये अपने आप में nagpur के लिए, पूरे गढ़चिरौली राज्य के लिए बहुत बड़ी एक उपलब्धि है। मैम आखिरी सवाल मैं पूछना चाहूंगी कि आपका स्पेशलाइजेशन क्रिमिनल में है, मैट्रिमोनियल में है, और साथ ही साथ इन सब और कौन-कौन सी चीज़ों में आपका स्पेशलाइजेशन शुरू है?
गढ़चिरौली में मैं रहती हूँ और वहाँ सभी प्रकार के केसेस आते हैं, इसीलिए मैं कोई एक फील्ड में काम नहीं करती हूँ।
जी।
मैं सिविल, क्रिमिनल, मैट्रिमोनियल, एमएससीटी और जितने भी होते हैं, ग्राहक मंच के भी कुछ केसेस होते हैं, वो सभी केसेस मैं डील करती हूँ। और पहले से मेरा ऐसा है कि एक ही चीज़ करना नहीं है, सब करना है, तो इसलिए मैं सभी चीज़ें अच्छे से कर लेती हूँ, वो सिविल रहे या क्रिमिनल रहे। साथ ही साथ अ, मेरे पास दो तीन जूनियर्स होते हैं जो सीखने के लिए सिखाऊ उम्मीदवार जो आते हैं, उनको भी मैं बताती हूँ कि कोई एक चीज़ की मास्टरी तो सभी करते हैं ना, सभी चीज़ की मास्टरी करने में एक एक अलग सा मज़ा है।
हम्म, हम्म। हम्म। अपने आप में एक अलग से मजा है।
तो हाँ, मैंने बीएड कॉलेज में लेक्चररशिप किया, मैंने लॉ कॉलेज में लेक्चररशिप किया और बेसिकली मैं टीचर हूँ।
मैम आपने लेक्चरशिप भी किया है?
मैंने नौ साल टीचिंग प्रोफेशन में मैं रही हूँ, कार्मल स्कूल, प्लेटिनम स्कूल, ये स्कूलों में मैंने जॉब किया। तब मुझे नौ सौ रुपये तनख्वाह मिलती थी। अब नौ सौ रुपये से आज मैं यहाँ पे हूँ। तो कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है, कोशिश करते रहिए आप।
बिल्कुल, बिल्कुल। और जिनके हौसले बुलंद हैं तो उनका कहना क्या है। तो देखा दर्शकों, INBCN की खास मुलाकात इस कार्यक्रम में आज हमारे साथ हमारे स्टूडियो में उपस्थित थी ब्यूटी विथ ब्रेन। मैम इस चीज का, इस लाइन का खिताब हमने आपको दिया है। आ, मैं भारत का परचम लहराने वाली सभी फील्ड में अपने कामों से, अपने नामों से प्रसिद्धि पाने वाली एडवोकेट Kavita Moharkar, जो कि पेशे से सोशल वर्कर है, एंकर है, एडवोकेट है और बहुत सारी जो फील्ड है उन्होंने अपने नाम की है। तो दर्शकों, अगले सप्ताह फिर मिलेंगे एक नए शख्सियत के साथ। तब तक के लिए आप देखते रहिए INBCN NEWS। नमस्कार मैम, आपका आने के लिए एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you, thank you so much, thank you.